तो गाइज़ ये है तीन दिन के बाद का review. मैं इसे तीन दिन से एक्सटेंसिवली यूज़ कर रहा था boat watch flash को। तो guys let's start the video. Review start करने से पहले मैं इसका प्राइस बता देना चाहूँगा। ये मुझे पड़ा है टू थाउजेंड फाइव हंड्रेड रुपीज़ का। आपको भी कुछ ऐसे ही पड़ सकता है इसका प्राइस। हालांकि दोस्तों मैं आपका इसका BUYING LINK नीचे दे दूंगा डिस्क्रिप्शन में, वहाँ से जाके आप बाई कर सकते हैं। अभी स्टार्ट कर लेते हैं review को। डिज़ाइन एंड बिल्ड क्वालिटी की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे आप देख सकते हैं कि यहाँ पे जो है पूरा डिज़ाइन जो है पूरा मेटल का डिज़ाइन है। पीछे की तरफ आपको यहाँ पे मेटल देखने को मिलता है, सामने की तरफ आपको मेटल देखने को मिलता है और सामने की तरफ आपको जो ग्लास दिया हुआ है वो कौन सा स्पेसिफिक ग्लास दिया हुआ है वो यहाँ पे कोई भी मेंशन नहीं किया है boat ने। बट गाइस पूरा जो डिज़ाइन है वो मेटलिक डिज़ाइन है, ब्रश्ड मेटल है, काफ़ी अच्छा जो है मटीरियल यूज़ किया है इन्होंने यहाँ पे। साथ ही साथ जो है काफ़ी अच्छी फिनिशिंग देने की भी कोशिश करी है। और अगर मैं बात करूँ फील की तो गाइस यहाँ पे हाथ में काफ़ी अच्छा फील हो जाता है ये वॉच। साथ ही साथ अगर मैं इसके स्ट्रैप की बात करूँ तो गाइस स्ट्रैप भी काफ़ी ज़्यादा कंफर्टेबल है, काफ़ी अच्छे क्वालिटी का स्ट्रैप आपको देखने को मिलता है। हालांकि दोस्तों स्ट्रैप में मुझे एक कमी लगी है, वो है कि ये स्ट्रैप जो है काफ़ी ज़्यादा डस्ट मैग्नेट है, काफ़ी ज़्यादा डस्ट अपनी तरफ खींच लेता है और काफ़ी जल्दी जो है ये गंदा भी हो जाता है। और अगर मैं डिज़ाइन की बात करूँ तो ये जो डिज़ाइन है ये दोनों भी जेंडर के लिए काफ़ी ज़्यादा बढ़िया होता है, लड़का लड़की दोनों भी इसे पहन सकते हैं, काफ़ी अच्छा लगता है दोनों के भी हाथों में। ये जो 45 mm का डायल आपको यहाँ पे सामने को देखने को मिल रहा है वो भी काफ़ी अच्छा लगता है कोई भी हाथों में। हालांकि दोस्तों अगर आपका हाथ काफ़ी ज़्यादा पतला है या फिर काफ़ी ज़्यादा छोटा है तो आपके हाथ में काफ़ी ज़्यादा मोटा लगने वाला है ये। बाकी अगर आपका हाथ जो है काफ़ी मीडियम साइज़ का है तो आपके हाथों में काफ़ी अच्छा लगने वाला है ये। ओवरऑल अगर मैं रेटिंग की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे मुझे डिज़ाइन और बिल्ड क्वालिटी में ये वॉच को मैं देना चाहूँगा 3.9 आउट ऑफ 5, क्योंकि यार मुझे डिज़ाइन जो है काफ़ी बढ़िया लगा। यहाँ पे यूनिसेक्स वॉच है तो गाइस दोनों जेंडर भी यहाँ पे आराम से इसे पहन सकते हैं। 1.3 इंच का आपको यहाँ पे एलसीडी डिस्प्ले देखने को मिलता है जो कि काफ़ी बढ़िया देखने में लगता है यहाँ पे इंडोर्स पे। बट गाइज आउटडोर्स में यहाँ पे जो है उतना अच्छा विजिबिलिटी आपको नहीं मिलता है। बट गाइज ओवरऑल जो है इस प्राइस रेंज में आपको एलसीडी में काफ़ी अच्छा देखने को मिलता है। हल्का फुल्का आपको जो है बाहर थोड़ी तकलीफ होगी देखने में, बट गाइज दिख जाता है यहाँ पर डिस्प्ले हल्का सा टेढ़ा करके देखने पे। ओवरऑल डिस्प्ले में काफ़ी अच्छे कलर्स भी आपको देखने को मिल जाते हैं। टच कंट्रोल की अगर मैं बात करूँ यार तो काफ़ी स्मूथ है यहाँ पर डिस्प्ले, काफ़ी ज़्यादा अच्छा जो है क्वालिटी का स्क्रीन यहाँ पे यूज़ किया गया है boat की तरफ से। साथ ही साथ अगर मैं कंट्रोल्स की बात करूँ तो गाइस जैसे कि आपने देखा यहाँ पे स्वाइप अप और स्वाइप डाउन करके आप यहाँ पे कंट्रोल कर सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे जो है आप यहाँ पे हॉरिजॉन्टली भी स्वाइप कर सकते हैं जो कि काफ़ी ज़्यादा जिटरी है यहाँ पे। उसके बारे में हम यहाँ पे आगे बात करेंगे। बाकी यार यहाँ पे नेविगेशन जो है वो काफ़ी ज़्यादा ईजी है। यहाँ पे आपको जो है डायल देखने को मिलता है, वो यहाँ पे आपका एज अ बैक बटन काम आ जाता है।
वॉच यूआई की अगर मैं बात करूँ तो गाइस यहाँ पे वॉच पे जो यूआई दिया हुआ है, जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं, काफ़ी ज़्यादा सिंपल यूआई है, काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है, स्मूथ भी है काफ़ी ज़्यादा। हालांकि दोस्तों मुझे हल्का सा प्रॉब्लम ये देखने को मिला है यूआई में कि यार अगर आप वर्टिकली स्क्रॉल करते हैं तो आपको जो है बिल्कुल भी लैग देखने को नहीं मिलेगा। जैसे कि आप यहाँ पे देख सकते हैं एकदम स्मूथली जो है ये काम कर जाता है वर्टिकली। बट गाइस जब भी आप जो है इसे हॉरिजॉन्टली स्क्रॉल करने की बात करते हैं, जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे, जैसे आप ही मैंने इसको स्क्रॉल किया, या आप देख सकते हैं यहाँ पे जो है काफ़ी ज़्यादा लैग करता है, काफ़ी ज़्यादा अटक अटक के चलता है। ये थोड़ा सा प्रॉब्लम है इसके यूआई में। ऐसा मुझे लगता है कि boat वाले जो है इसको अपडेट के साथ ठीक कर देंगे। बाकी उम्मीद करते हैं कि boat वाले इसे ठीक कर दें। बाकी आपका जो है ये सॉफ्टवेयर काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। ओवरऑल मुझे यार मैंने जितना भी यूज़ किया है मुझे ज़्यादा कुछ प्रॉब्लम्स नहीं आई है यूआई में, काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली यूआई है। यूआई में अगर मैं बात करूँ, अगर मेन फेस जो होता है यूआई का वो है अपना वॉच फेस। तो अगर मैं बात करूँ वॉच फेस की तो गाइस यहाँ पे आप वॉच फेस को भी चेंज कर सकते हैं घड़ी से ही। वॉच फेस को चेंज करने के लिए आपको सिंपली जाना पड़ेगा राइट साइड में। राइट साइड में जाने के बाद आप यहाँ पे जा सकते हैं वॉच फेस के अंदर। वॉच फेस के अंदर आपको यहाँ पे जो है कुल यहाँ पे मिल करके आपको जो है दस वॉच फेस देखने को मिल जाएंगे। बाकी आपको जो है और भी अगर आपको वॉच फेसेस चाहिए तो आपको जो है इसके ऐप में जाना पड़ेगा, वहाँ पे आपको काफ़ी सारे वॉच फेसेस देखने को मिल जाएंगे। अगर मैं यूआई के कुछ फीचर्स की बात करूँ तो गाइस यहाँ पे जो है यूआई में आपको यहाँ पे मैसेज देखने का जो है फ़ायदा मिल जाता है। साथ ही साथ जो है आपको यहाँ पे कॉल अलर्ट मिल जाता है। बट गाइस कॉल अलर्ट जो है कुछ इस प्रकार काम करता है, आपका जो है सिर्फ कॉल आप यहाँ पे रिजेक्ट कर सकते हैं, आप यहाँ से कॉल जो है एक्सेप्ट नहीं कर सकते अपने वॉच से। दो हज़ार रुपये का घड़ी में आपको बिल्कुल भी ये सब फीचर्स देखने को नहीं मिलेगा। हालांकि दोस्तों ये एक smart watch नहीं है, ये एक स्मार्ट बैंड है जिसको इन्होंने यहाँ पे वॉच बना दिया है। इसी कारण से जो है यहाँ पे आपको कॉल रिसीव का फीचर देखने को नहीं मिलता है। साथ ही साथ अगर मैं बात करूँ, आप यहाँ पे अलार्म का फीचर यूज़ कर सकते हैं, म्यूजिक कंट्रोल कर सकते हैं आप यहाँ पे वॉच से। साथ ही साथ आप यहाँ पे अपने फ़ोन के कैमरा को कंट्रोल कर सकते हैं, फाइंड कर सकते हैं अपने फ़ोन को, अपने फ़ोन को ढूंढ सकते हैं घड़ी से, स्टॉप वॉच यूज़ कर सकते हैं, वेदर देख सकते हैं और भी काफ़ी सारी चीज़ें कर सकते हैं यहाँ पे। और अगर मैं बात करूँ फ़ोन के ऐप की, जिसका नाम है boat वेरेबल, जो कि आप यहाँ पे अभी देख रहे हैं। boat वेरेबल जो ऐप है वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया ऐप है, यहाँ पे काफ़ी ज़्यादा यूज़र फ्रेंडली है। हालांकि दोस्तों ये ऐप जो है अभी भी बीटा स्टेजेस में है, मुझे उतना कुछ खास नहीं लगा है ये ऐप। अगर मैं बात करूँ यार इस ऐप में भी आपको काफ़ी सारी चीज़ें देखने को मिल जाएंगी, जैसे आप यहाँ पे स्पोर्ट्स मोड वगैरह देख सकते हैं, यहाँ पे आप जो है सिंक कर सकते हैं अपने वॉच को, आपने कितना स्टेप वगैरह लिया है। बट गाइज यहाँ पे जो है एक इशू हम मुझे यहाँ पे देखने को मिला है, वो है सिंक इशू, जिसको मैं यहाँ पे सिंक इशू का नाम दूंगा। वो है यहाँ पे कि अगर आपने समझिए सुबह से लेकर रात तक आपने ये वॉच पहन कर रखा है, उसके बाद आप जो है अपने ब्लूटूथ को ऑन करते हैं फ़ोन में, या फिर अपने फ़ोन में ब्लूटूथ को ऑन रख देते हैं ताकि ये जो वॉच है वो टाइम टू टाइम सिंक हो जाए आपके फ़ोन के ऐप के साथ। बट गाइस ऐसा नहीं होता है।
ये जो है बीच बीच में सिंक करना बंद कर देता है और काफ़ी ज़्यादा प्रॉब्लम्स आपको देखने को मिलती है। काफ़ी ज़्यादा डेटा लॉस हो जाता है, जैसे कि अगर आपने गोल सेट किया हो टेन थाउज़ेंड स्टेप्स का या फिर थर्टी थाउज़ेंड स्टेप्स का, जैसी आपका जो है धीरे धीरे गोल की तरफ आप अपने बढ़ते हैं वैसे आपका जो स्टेप वगैरह काउंट होता रहता है, वो जो है डायरेक्टली सिंक हो जाना चाहिए नॉर्मली आपके फ़ोन के ऐप के साथ, बट ये यहाँ पे नहीं होता हुआ दिखा है मुझे। कभी कभार जो है सिंक नहीं हो पाता है। सिंक ना होने के कारण जो है यहाँ पे डेटा लॉस काफ़ी ज़्यादा देखने को मिलता है। डेटा लॉस का मतलब मेरा ये है कि यहाँ पे जो है कभी कभार जो है आपका स्लीप ट्रैकिंग नहीं होगा, या फिर कभी कभार जो है आपका स्टेप ट्रैकिंग नहीं होगा, या फिर कभी कभार जो अगर आप कोई भी वर्कआउट मोड यूज़ करते हैं तो गाइस यहाँ पे वर्कआउट मोड यूज़ करते करते जो है कभी कभार जो है ये आपका डेटा वगैरह लॉस कर सकता है, यही सिंक इशू के वजह से। इस वॉच में आपको काफ़ी ज़्यादा स्पोर्ट्स मोड्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि यहाँ पे अगर मैं बात करूँ, यहाँ पे आपको जो है वॉकिंग मोड देखने को मिलता है, रनिंग मोड देखने को मिलता है, साइकिलिंग मोड देखने को मिलता है, क्लाइंबिंग का आप यहाँ पे देख सकते हैं। साथ ही साथ यहाँ पे आपको yoga, basketball, football, badminton, skipping, swimming, आपको इतने सारे इत्यादि देखने को मिल जाते हैं स्पोर्ट्स मोड। और अगर मैं बात करूँ इसमें जो है आपको और भी काफ़ी ज़्यादा यूजफुल फीचर्स देखने को मिलते हैं, जैसे कि आपको यहाँ पे एस पी ओ टू देखने को मिलता है, जिसे हम कहते हैं ब्लड ऑक्सीजन। जैसे कि आप देख सकते हैं यहाँ पे ब्लड ऑक्सीजन आप यहाँ पे ट्वेंटी फोर सेवन ऑन रख सकते हैं। साथ ही साथ जो है आप यहाँ पे हार्ट रेट ट्रैकिंग भी कर सकते हैं ट्वेंटी फोर सेवन, स्लीप ट्रैकिंग आप यहाँ पे कर सकते हैं। ओवरऑल ट्रैकिंग के मामले में मैं इस वॉच को देना चाहूँगा 60 आउट ऑफ 100, क्योंकि यार यहाँ पे मुझे ऐसा लगा है कि 60% ऑफ the times यहाँ पे जो है काफ़ी एक्यूरेट करता है, उतना भी ज़्यादा एक्यूरेट नहीं है। मैंने जैसे कि आपको कहा 60% ऑफ द टाइम्स जो है एक्यूरेट लगता है मुझे यहाँ पे। हालांकि दोस्तों 2500 के वॉच से आपको इतना ज़्यादा उम्मीद भी नहीं करना चाहिए। ओवरऑल जो है मुझे ट्रैकिंग के मामले में मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा 3.5 आउट ऑफ 5। इस वॉच में हमें 200 हंड्रेड एम एच की बैटरी कैपेसिटी देखने को मिलती है और कंपनी ये क्लेम करती है कि आपको जो है इसमें सात दिन का बैटरी बैकअप देखने को मिलेगा। बट गाइज यहाँ पे मैंने जो है इसको तीन दिन यूज़ किया है और तीन दिन के यूसेज में मुझे इसका बैटरी लाइफ इतना कुछ अच्छा नहीं लगा है। ऐसा मैं क्यों बोल रहा हूँ वो आपको मैं एक्सप्लेन कर देता हूँ यहाँ पे, क्योंकि यार यहाँ पे जो है ये वॉच फुल यूसेज में, जैसे कि अगर आप जिम विम जाते हैं या फिर अगर आपने जैसे कि कोई भी स्टेप गोल सेट किया है, जैसे मैंने यहाँ पे दस हज़ार स्टेप का गोल सेट किया हुआ था, तो यहाँ पे दस हज़ार का जो स्टेप गोल है वो भी यहाँ पे अच्छे से कंप्लीट नहीं हो पाता है। उससे पहले जो है वॉच अपना डाई हो जाता है। जैसे कि अगर मैं बात करूँ, अगर मैंने यहाँ पे दस हज़ार स्टेप्स का गोल रखा है तो गाइस यहाँ पे ये जो वॉच है, अगर आपने हार्ट रेट मॉनिटरिंग ऑन रखा है या फिर अगर आपने वेदर वगैरह ऑन रखा है या फिर अपने फ़ोन के ब्लूटूथ को ऑन रखा है ताकि ये टाइम टू टाइम सिंक होता रहे, तो गाइज इसका battery backup, actual battery backup जो लाइफ, रियल लाइफ सिनेरियो में देखने को मिलता है वो है यहाँ पे सिर्फ और सिर्फ दो दिन का। यहाँ पे कंपनी ने क्लेम किया है कि आपको सात दिन का बैटरी बैकअप मिलेगा, बट गाइज ऐसा कुछ भी नहीं है। मुझे बिल्कुल भी यहाँ पे सात दिन का तो क्या, यहाँ पे दो दिन का मुश्किल से मिल रहा था, जबकि मैं इसको थोड़ा सा और हल्का यूसेज करने की कोशिश कर रहा था। सारे नोटिफिकेशंस मैंने इसको देना बंद कर दिया था ताकि इसको जो है नोटिफिकेशंस वगैरह ना आए और यहाँ पे सिंक करने के चक्कर में ज़्यादा बैटरी वगैरह भी ये ना इसका ख़त्म हो, इसीलिए मैंने जो है थोड़ा सिंक वगैरह भी बीच में बंद कर दिया था ताकि मैं देख सकूँ कि इसको जो है कितना हम और ज़्यादा मैक्सिमम यूज़ कर सकते हैं। मैंने इसको जितना भी एकदम निचोड़ के यूज़ करने का सोचा, फिर भी मुझे इसमें मैक्सिमम बैटरी लाइफ दो दिन का ही मिल पाया है। तो गाइज़ इसका रियल लाइफ बैटरी तो थोड़ा उतना कुछ खास नहीं लगा है। हालांकि इसके प्राइस को देखते हुए यहाँ पे आपको और भी फिटनेस बैंड्स मिल जाते हैं जो कि आपको पंद्रह पंद्रह बीस बीस दिन का यहाँ पे, या फिर कुछ कुछ बैंड्स तो है एक एक महीने का आपको यहाँ पे बैटरी बैकअप दे देते हैं। सिर्फ उनको एक घंटे की चार्जिंग चाहिए होती है और वो पूरे आपको एक महीने का बैटरी बैकअप दे देते हैं। बट गाइज यहाँ पे ऐसा कुछ भी नहीं है। यहाँ पे ये जो वॉच है ये सिर्फ आपको दो दिन का मैक्सिमम बैटरी बैकअप दे सकता है और इसको चार्ज करने में करीबन दो घंटे लग जाते हैं इसको फुल चार्ज करने में। और गाइज इसमें जो चार्जिंग क्रेडल दिया हुआ है, जो मैग्नेटिक चार्जिंग क्रेडल दिया हुआ है, वो काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हालांकि दोस्तों काफ़ी ज़्यादा स्लो चार्जिंग होता है, इसी कारण से यहाँ पे जो है इसको दो घंटे लगते हैं चार्ज करने में।
boat watch flash में आपको जो है I P sixty eight की भी रेटिंग देखने को मिल जाती है, जिसका मतलब ये है कि ये जो है वाटर प्रूफ भी है, साथ ही साथ ये जो है डस्ट प्रूफ भी आपको मिल जाता है।
ओवरऑल ये वॉच मुझे जो है काफ़ी ज़्यादा गुड लुकिंग लगा है, काफ़ी ज़्यादा अच्छा लगा है। बट यार यहाँ पे ये जो वॉच है वो काफ़ी ज़्यादा एक नीश ऑडियंस के लिए है, या फिर मैं कहूँ काफ़ी ज़्यादा एक छोटे रेंज के ऑडियंस के लिए है, जिनको जो है यहाँ पे बैंड स्टाइल का जो वॉच आता है या फिर फिटनेस बैंड जो भी आते हैं उनका डिज़ाइन यहाँ पे जिनको पसंद नहीं आता है और जिनको फिटनेस बैंड ही चाहिए एक वॉच के फॉर्म फैक्टर पे, तो वो जो है इसे बाई कर सकते हैं। क्योंकि यार ये जो है एक फिटनेस बैंड ही है, ये कोई भी एक smart watch नहीं है। क्योंकि यार यहाँ पे आप ना ही मैसेज का रिप्लाई कर सकते हैं, ना ही कॉल को आप यहाँ पे एक्सेप्ट कर सकते हैं और ना ही यहाँ पे आप जो है वॉइस असिस्टेंट को यूज़ कर सकते हैं। तो गाइज ये जो है एक smart watch तो नहीं है, ये एक फिटनेस बैंड है जिसको एक वॉच का यहाँ पे लुक दिया हुआ है। तो जिनको भी एक फिटनेस बैंड चाहिए जो कि एक वॉच का लुक देता है आपको, वो लोग यहाँ पे जो है इसे बिल्कुल बाई कर सकते हैं। दिखने में काफ़ी अच्छा है। हालांकि दोस्तों यहाँ पे अगर आप इसे सिर्फ और सिर्फ बेसिक यूसेज के लिए लेने वाले हैं, जैसे टाइम वगैरह देख लिया, कभी कभार कभी कभार आप अगर वर्कआउट वगैरह करते हैं तो गाइज आपने जो है पल्स वगैरह चेक कर लिया, या फिर आपने जो है वर्कआउट वगैरह किया तो कितने कैलोरीज वगैरह बन के लिए, हल्के फुल्के यूसेज के लिए जो है ये काफ़ी ज़्यादा बढ़िया है। हालांकि दोस्तों आपको इससे ज़्यादा कुछ एक्सपेक्ट नहीं करना चाहिए, क्योंकि दो हज़ार पाँच सौ रुपये में आपको जो है एक वॉच जैसा दिखने वाला बैंड मिल रहा है, फिटनेस बैंड मिल रहा है boat जैसे ब्रांड की तरफ से, वो भी इतने कम प्राइस पे, तो वह एक काफ़ी अच्छा पैकेज बन जाता है यहाँ पे। हालांकि दोस्तों आपको मेरी तरफ से मैं अभी भी रिकमेंड करूँगा कि अगर आपको एक फिटनेस बैंड ही चाहिए या फिर एक फिटनेस का एक कुछ ट्रैकर चाहिए तो गाइस अभी भी जो है मैं आपको यहाँ पे फिटनेस बैंड जैसे एम आई बैंड फाइव या फिर और इत्यादि जितने भी बैंड्स आते हैं, जैसे ओप्पो का हमने यहाँ पे अभी किया करा हुआ था review और unboxing, वो मैं आपको यहाँ पे रिकमेंड करूँगा, या फिर अपना वन प्लस का बैंड है, वो सारे बैंड्स आपको मैं यहाँ पे रिकमेंड करूँगा। ये जो वॉच वगैरह आते हैं ये जिनको जो है सिर्फ बैंड स्टाइल के घड़ी पसंद नहीं आते हैं, बैंड का जो स्टाइल है वो जो पतला वाला स्टाइल है वो जिनको पसंद नहीं आता है उनके लिए यहाँ पे ये जो चीज़ है वो डिज़ाइन करा है वॉच जैसे दिखने वाला फिटनेस बैंड। तो ओवरऑल जो है मुझे काफ़ी अच्छा लगा है ये वॉच, इतना भी कुछ आ, खास उतना नहीं है, बट गाइस ओवरऑल इस सेगमेंट में काफ़ी अच्छा है। 2500 रुपीज़ में आपको काफ़ी अच्छा डिज़ाइन वाला, अच्छा बैटरी लाइफ तो नहीं बोलूँगा, बैटरी लाइफ थोड़ा और अच्छा हो सकता था, अच्छा यूआई यहाँ पे कर दिया है इन्होंने। ओवरऑल मैं इसको रेटिंग देना चाहूँगा 3.8 आउट ऑफ 5। थोड़ा और अच्छा हो सकता था boat की तरफ से। और मैं यार इसमें कुछ कुछ चीज़ें जो है मैंने जैसे कि आपको बताया इसमें सिंक इशू है, इसमें वेदर कभी कभार शो नहीं होता है, साथ ही साथ जो है कभी कभार जो आपका डेटा लॉस कर देता है ये। उसके बाद जो है इसका स्ट्रैप जो है वो डस्ट मैग्नेट है, काफ़ी ज़्यादा डस्ट को ये जो है खींच लेता है अपनी तरफ, तो ये स्ट्रैप जो है काफ़ी जल्दी जो है यहाँ पे गंदा होने लगता है। तो ये थे मेरे ओपिनियंस या फिर मेरा review इस वॉच को तीन दिन से लगातार कंटिन्यूसली यूज़ करने के बाद काफ़ी अच्छा एक्सपीरियंस था। हालांकि दोस्तों मुझे थोड़ी सी ज़्यादा उम्मीद थी इससे, क्योंकि यार इस बार boat ने जो है काफ़ी ज़्यादा मार्केटिंग करी हुई थी इस वॉच पे। तो गाइस इतना था इस वीडियो में, आपका इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। अगर आपको ये review अच्छा लगा है तो गाइस आपको वीडियो को लाइक कर सकते हैं। अगर आपको ये review अच्छा नहीं लगा तो गाइस नीचे आप कमेंट करके बता सकते हैं कि क्या मुझे यहाँ पे इंप्रूव करना चाहिए। और गाइस इतना ही था इस वीडियो में, इस वीडियो को देखने के लिए धन्यवाद। तब तक के लिए दोस्तों जय हिंद, वंदे मातरम और आपका दिन शुभ रहे।